तो फिर दोस्तों इस तरह वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि आज का वीडियो बिल्कुल इंटरेस्टिंग और आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने पीएफ अकाउंट में नया बैंक डिटेल अगर अपडेट करना चाहते हैं या फिर आप अपने पीएफ अकाउंट में आपका जो भी बैंक डिटेल आपके पीएफ अकाउंट में अपडेट है उसे अगर चेंज करना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में बिल्कुल मैं सारे स्टेप्स बताऊंगा कि बहुत आप अपने पीएफ अकाउंट में दूसरा बैंक डिटेल अपडेट कर सकते हैं और बहुत ही आसानी के साथ जो भी आप बैंक डिटेल आप अपने पीएफ अकाउंट में चेंज करेंगे वो 3 से 4 दिन के अंदर ही आपका जो भी बैंक डिटेल है वो अप्रूव हो जाएगा, वेरीफाई हो जाएगा। कैसे होगा यह मैं वीडियो के लास्ट में बिल्कुल आप लोगों को बताने वाला हूँ कि ये 3 से 4 दिन के अंदर आप कैसे इसे अप्रूव करा सकते हैं। और दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल वाले आइकन पर क्लिक जरूर कर दीजिए ताकि इस तरह का कोई भी इंफॉर्मेशन मैं अपने चैनल पर अपलोड करता हूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो फिर दोस्तों इस तरह से आपको epfo के ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको यहाँ पे आ जाना है और यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिया है ऑनलाइन क्लेम मेंबर अकाउंट वाले आइकन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगी। यहाँ पे 3 डॉट पे आपको क्लिक करके यहाँ पे इसको डेस्कटॉप साइड मोड पे आपको कर लेना है। यहाँ पे आपको यूएन नंबर, पासवर्ड जो भी कपेचा दिख रहा है कपेचा फिल करके साइन इन पे टाइप करेंगे और अपने अकाउंट में लॉग। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं जो भी यूएन नंबर है यूएन नंबर मैंने यहाँ पे डाल दिया है, जो भी पासवर्ड है पासवर्ड यहाँ पे मैंने डाल दिया और कपेचा सेम फिल करके साइन इन पे यहाँ पे हम टाइप करते हैं। तो फिर देखिए इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाता है, यानी इस तरह से आप अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाते हैं। KYC वाले सेक्शन में जाने के लिए यहाँ पे जो मैनेज वाला आइकन दिख रहा है, मैनेज वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है। और मैनेज वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो KYC दिख रहा है KYC पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और KYC पे क्लिक करने के बाद देखिए KYC वाला पेज आपके सामने इस तरह से खुल करके आ जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं बैंक, पैन और पासपोर्ट 3 ऑप्शन यहाँ पे दिया है। तो यहाँ पे आपको अपना बैंक डिटेल चेंज करने के लिए या फिर अपने पीएफ अकाउंट में आप नया बैंक अकाउंट अगर ऐड करना चाहते हैं, नया बैंक अकाउंट अगर अपडेट करना चाहते हैं, तो दोनों ही कंडीशन में यहाँ पे बैंक वाला जो आइकन दिख रहा है बैंक वाले आइकन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाता है। यहाँ पे आपको खास ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको खास ये ध्यान रखना है कि बैंक डिटेल अपडेट करेंगे, यानी जो भी बैंक डिटेल अपने पीएफ अकाउंट में चेंज करेंगे या फिर नया बैंक अकाउंट में अपडेट करेंगे तो सबसे पहले आपको ये श्योर हो जाना है कि जो भी बैंक डिटेल अपडेट करेंगे उस पर जो भी डेटा यानी जो भी उस आपका नेम है और फादर नेम है सेम आपके पीएफ अकाउंट में होना चाहिए, तो ही यहाँ पे आपका बैंक डिटेल सक्सेसफुली अप्रूव हो जाएगा। 4 से 5 दिन के अंदर अप्रूव हो जाएगा।
अगर कुछ भी मिसमैच है आपके बैंक अकाउंट में और आपके पीएफ अकाउंट से नेम में डिसमैच है या फिर स्पेलिंग में डिसमैच है या फिर फादर नेम में डिसमैच है, तो इस कंडीशन में आपका जो भी यहाँ पे बैंक डिटेल अपडेट करेंगे यानी जो भी बैंक डिटेल यहाँ पे चेंज करेंगे वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। ये आपको खास यहाँ पे ध्यान रखना है। आपको bank kyc करने से पहले यानी आपका बैंक डिटेल अपडेट करने से पहले आपको ये श्योर हो जाना है डॉक्यूमेंट पे name, father name same to same होना चाहिए, ये आपको श्योर हो जाना है। चलिए, और यहाँ बिल्कुल मैं वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप बहुत ही आसानी के साथ इसको 3 से 4 दिन के अंदर ही आप अपना बैंक डिटेल अपने पीएफ अकाउंट में अप्रूव करा सकते हैं, अपडेट करा सकते हैं। कैसे कराएंगे चलिए यहाँ बिल्कुल मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। यहाँ पे आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे डाल देना है और यहाँ पे कंफर्म अकाउंट नंबर है यानी उसी अकाउंट नंबर को यहाँ दो बार डालना रहता है, तो यहाँ पे कंफर्म अकाउंट नंबर डाल देना है। और कंफर्म अकाउंट नंबर डालने के बाद यहाँ पे जो भी आपका IFSC code होगा वो IFSC code यहाँ पे आपको डाल देना है। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं जो भी अकाउंट नंबर है, अकाउंट नंबर मैंने डाल दिया है, कंफर्म अकाउंट नंबर डाल दिया है और जो भी IFSC code है IFSC code मैंने यहाँ पे डाल दिया है और वेरीफाई IFSC पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से पेज आपके सामने आ जाएगा, IFSC verified. यहाँ पे ओके पे आपको क्लिक कर देना है और ओके पे क्लिक करने के बाद देखिए आपका जो भी अकाउंट नंबर है वो वेरीफाई यहाँ पे हो चुका है। यहाँ पे ब्रांच का नाम, आपके बैंक का नाम यहाँ पे शो करेगा। और इसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे चलेंगे, यहाँ लेफ्ट हैंड साइड कॉर्नर पे आपको चेक मार्क लगा देना है, यानी यहाँ पे OTP के लिए परमिशन आपको दे देना है। और जो सेव वाला आइकन दिख रहा है, सेव वाले आइकन पे सिंपली आपको क्लिक करना है। और सेव वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं an OTP has been sent to your Aadhaar link mobile number, यानी यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो भी आपका आधार लिंक मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर पे एक OTP send किया जा चुका है। तो यहाँ पे हमारे मोबाइल नंबर पे एक OTP receive हो चुका है। और यहाँ पे जो भी आपका डिटेल्स है सारा डिटेल्स यहाँ पे रीचेक आपको कर लेना है, यानी जो भी आपका इन्फॉर्मेशन है उसको फिर से एक बार यहाँ पे चेक कर लेना है। और चेक करने के बाद यहाँ पे जो भी हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे OTP receive हुआ है उस OTP को हमको यहाँ पे डाल देना है। चलिए, और फिर यहाँ पे देख सकते हैं जो भी OTP हमारे आधार लिंक मोबाइल नंबर पे OTP receive हुआ था OTP मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और सबमिट वाला जो आइकन दिख रहा है सबमिट वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और सबमिट वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे इस तरह से आपका जो भी बैंक डिटेल आपने अपडेट किया है यहाँ पे सक्सेसफुली अपडेट हो गया है।
का यहाँ पे देख सकते हैं bank account number verification is under process, notification has be sent to your mobile number, यानी आपके मोबाइल नंबर पे एक मैसेज यहाँ से सेंड कर दिया जाएगा। और फिर जो भी यहाँ पे हमने बैंक डिटेल अपडेट किया है उसका स्टेटस आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर यानी अकाउंट नंबर भी दिया है, यहाँ IFSC code दिया है और अभी स्टेटस यहाँ पे स्टेटस शो कर रहा है वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस। यानी जब भी आप बैंक डिटेल अपडेट करते हैं या फिर आप अपना bank account change करते हैं तो bank kyc करने के बाद इस तरह से स्टेटस आपका शो करता है वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस। लेकिन कुछ टाइम बाद, कुछ घंटे बाद या फिर एक या फिर 2 दिन बाद यहाँ पे जो भी आपका स्टेटस है वो इस तरह से शो करने लगता है कि pending with employer for digital signature. तो यहाँ पे ये आपको खास ध्यान रखना है, pending with employer for digital signature का मतलब ये होता है कि जो भी kyc आपने अपडेट किया है वो आपके एम्प्लॉयर के द्वारा जो भी आपका kyc document है उसे अप्रूव किया जाएगा। दोस्तों अब यहाँ पे इसको अप्रूव कराने के लिए क्या करना होगा आपको, ये अपना bank account change करने के लिए जब भी रिक्वेस्ट डालते हैं उसके 3 दिन या फिर 4 दिन बाद आपको अपने एम्प्लॉयर, अपने कंपनी से संपर्क करना है, कॉल करना है, मेल करना है। तो वहाँ पे आपको अपने एम्प्लॉयर, अपने कंपनी से रिक्वेस्ट करना है कि सर मैंने जो भी बैंक डिटेल अपडेट करने के लिए रिक्वेस्ट डाला है उसे डिजिटल सिग्नेचर के थ्रू अप्रूव किया जाए। अपने एम्प्लॉयर से रिक्वेस्ट करें और निश्चित रूप से आपका एम्प्लॉयर, आपका कंपनी, आपका जो भी नियोक्ता होगा इसे अप्रूव कर देगा। इस तरह से आप एम्प्लॉयर को कन्विंस करके, एम्प्लॉयर से रिक्वेस्ट करके बहुत ही आसानी के साथ अप्रूव करा सकते हैं, वेरीफाई करा सकते हैं। दोस्तों ये जानकारी बिल्कुल मैंने आप लोगों को देने की कोशिश की है और मैं जहां तक समझता हूं बिल्कुल आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों को मेरा जय हिंद।